Hello friends, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RK VERMA ELECTRICAL पर। तो फाइनली दोस्तों, इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा कि कंप्यूटर में मिनिमम कितने वाले बच्चे क्वालिफाई कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी बच्चों के नंबर कम आ रहे हैं। तो वो दोस्त परेशान ना हो, मैं आपको बिल्कुल प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि कितने बच्चे यानी कितने मिनिमम बच्चे का नॉर्मलाइजेशन होकर वो पास हो सकता है और वो हताश ना हो। और दोस्तों मैं बात करूंगा, मैंने पिछली वीडियो में अभी आपको बताया था कि एक्सेप्ट जो आपकी अनुमानित जो कट ऑफ है वो कितना जा सकती है। तो काफ़ी बच्चों के कमेंट आए कि सर कि मेरा निकाल के बता दीजिए, मेरा निकाल के बता दीजिए, मेरा निकाल के बता दीजिए। तो दोस्तों मैंने बिल्कुल आपको बारीकी से समझाया था किस प्रकार से आपको निकालना है। तो दोस्तों आप बिल्कुल कुछ करना तो चाहते नहीं हैं, बिल्कुल सारा काम वर्मा जी आपको निकाल के दे दें, सारा काम आपको करके दे दें, कट ऑफ भी वर्मा जी अपने से बना के दे दें। अब काफ़ी बच्चे ये कर ये कमेंट कर रहे हैं कि सर जब तक सारा डाटा नहीं मिलेगा तो कट ऑफ का एनालाइज करना पॉसिबल नहीं है। तो दोस्तों हाँ, ये बात मैं भी जानता हूँ। तो फिर तो ये वाली कहानी हो गई है दोस्तों कि ना तो नौ मन नौ मन तेल होगा और ना ही राधा नाचेगी। तो दोस्तों अब कुछ करते तो तुम हो नहीं। मैंने कल भी एक वीडियो बनाया था कि आप अपने नंबर शेयर कर दें, तो मुश्किल से मुश्किल लगभग लगभग आपको 200-300 बच्चों ने भी ये डाटा वहाँ पर फिल नहीं किया। तो दोस्तों ऐसा पॉसिबल नहीं है दोस्तों, क्योंकि आप कुछ करना चाहते हो नहीं और दोस्तों आप चाहते हैं कि सारा कुछ काम वर्मा जी करके दे दें आपको, तो ऐसा पॉसिबल दोस्तों नहीं है। अब दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा कि मिनिमम कंप्यूटर में नंबर कम आ रहे हैं तो मिनिमम कितने वाले बच्चे का नॉर्मलाइजेशन हो सकता है। तो दोस्तों ये आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं electricity commission UPPCL Lucknow, list of the selected against advertise number one B S A दो हज़ार सत्रह रिवाइज। और ये असिस्टेंट अकाउंटेंट कहा, काफ़ी बच्चे ये भी कमेंट करेंगे कि ये असिस्टेंट अकाउंटेंट क्या है। तो दोस्तों UPPCL की जो आपकी सिलेक्शन की जो प्रोसेस है वो लगभग लगभग सेम ही है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं दोस्तों, इसमें भी आपका कंप्यूटर यानी पार्ट वन में पचास क्वेश्चन थे और उसमें कितना नॉर्मलाइजेशन हुआ और रो मार्क कितने थे, मैं वो मैं सब सबको सारा आपको यहाँ से दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो पार्ट वन है ये कंप्यूटर का पार्ट है और इसके नॉर्मलाइजेशन मार्क यहाँ दिखाए गए हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि इसमें यहाँ से आप देखेंगे 25 नंबर थे, बढ़कर आपका सैंतालीस हो गई। तो लगभग दोस्तों यहाँ पर आपको 22 नंबर का नॉर्मलाइजेशन कंप्यूटर में दिया गया। इसी प्रकार 21 नंबर थे, 38 हो गई। इसी प्रकार 32 नंबर थे, 42 हो गए। 24 नंबर थे, 38 नंबर हो गए। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कितना कितना नंबर का नॉर्मलाइजेशन मिल जाता है। क्योंकि जो हमारे काफ़ी भाई हैं वो उसको परेशान हो रहे हैं इसको लेकर कि सर हमारा नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा। तो आपके सामने जीता जा जीता जागता सबूत है। एक शिफ्ट बेस थी यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये कंप्यूटर की बेस थी, इसमें छत्तीस दशमलव पाँच थे, तो इसमें एक भी नंबर का नॉर्मलाइजेशन नहीं किया गया। लेकिन हाँ, टेक्निकल में एक सौ सैंतालीस से एक सौ उनसठ नंबर का यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इतने नंबर का नॉर्मलाइजेशन हो गया। तो दोस्तों कोई शिफ्ट कंप्यूटर की तरफ से बेस रहती है, कोई तरफ कोई जो शिफ्ट रहती है वो टेक्निकल नॉन टेक्निकल की तरफ से बेस रहती है, उसी हिसाब से नॉर्मलाइजेशन किया जा सकता है। अब दोस्तों अब देखेंगे मिनिमम कितने नंबर का आ, वाले बच्चे का सिलेक्शन हो सकता है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं साढ़े बारह नंबर थे, लगभग चौबीस दशमलव नौ नंबर हो गए। तो लगभग बारह वाले का नंबर, लगभग बारह नंबर का यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन होकर इनको पास हो गया है। तो आप परेशान ना हो, जो भी भाई हैं जिनके दस नंबर आ रहे हैं, बारह नंबर आ रहे हैं, तेरह नंबर आ रहे हैं, तो वो भी एक उम्मीद बनाए रखें। अभी कोई उम्मीद, अभी अब आपको उम्मीद नहीं छोड़ना है, उम्मीद बनाए रखना है, आपका सिलेक्शन भी हो सकता है। क्योंकि लगभग बारह नंबर का, बारह जिसके बारह थे उसके बारह नंबर होकर चौबीस हो गई, तो इनका नॉर्मलाइजेशन होकर ये इनकी शॉर्ट लिस्ट किए गई। अब वो लास्ट दिखाता हूँ मैं आपको। एक बच्चे के दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं दस दशमलव पाँच नंबर थे और बढ़ाकर उसके कितना हो गई, इक्कीस दशमलव चार एक जीरो इनके नंबर हो गए। तो यहाँ से आप देख पा रहे हैं कि इनको लगभग ग्यारह नंबर का यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन लगाकर ये पास कर लिए गए। तो जिन भाइयों के नंबर कम आ रहे हैं कंप्यूटर में, वो बिल्कुल भी धैर्य बनाए रखें, परेशान ना हों, उम्मीद बनाए रखें, हो सकता हो ज़्यादा नंबर का नॉर्मलाइजेशन होकर उनका भी सिलेक्शन हो जाए। तो यही डाउट क्लियर करने के लिए दोस्तों मैंने आपको वीडियो बनाया था। काफ़ी बच्चों के कमेंट आ रहे थे, सर मेरे कंप्यूटर में इतने नंबर हैं, मैं पास होऊंगा या नहीं होऊंगा। और दोस्तों ये जो डाटा है ये UPPCL का ही है, ये मेरे घर का डाटा नहीं है, UPPCL का ही डाटा है पिछली वैकेंसी का, और उसी में इस प्रकार से नॉर्मलाइजेशन किया गया है। अब एक बार फाइनल दोस्तों, जिन बच्चों के दस, बारह, पंद्रह, तेरह, चौदह नंबर आ रहे हैं कंप्यूटर में, तो दोस्तों वो परेशान ना हों, उनके नॉर्मलाइजेशन होकर हो सकता हो बढ़कर वो पास हो सकते हैं, वो उम्मीद बनाए रखें। तो thank you for watching this video.